Ex serviceman चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नई से नई इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, एक वीडियो जो मुझे अभी-अभी एक स्कीम नज़र आई जो कि काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है उन महिलाओं के लिए, उन औरतों के लिए, उन विधवाओं के लिए जिन्होंने अपने पति को शहीद कर दिया है, शहीद हो गए हैं जो, उनके लिए एक स्कीम है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च कर रखी है, तो उस पर मैं आज ज़िक्र करूँगा। तो जो भी एक्स सर्विसमैन भाई हैं जिनके रिलेशनशिप में कोई ऐसी औरत है जो अपने पति को खो चुकी है युद्ध के अंदर या फिर किसी और वजह से, यानी एक्स सर्विसमैन की जो विधवाएँ हैं उनके लिए स्कीम है। और आशा करता हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को सर्कुलेट करेंगे और जो लोग नए लोग हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हमारा चैनल है जो सिर्फ फ़ौजी भाइयों के हित के लिए काम करता है और सिर्फ उन्हीं के लिए वीडियो बनाता है और उन उनके बच्चे बच्चों को नई नई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए ये जो चैनल है ये बनाया गया है। तो आज ही स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, ये जो स्कीम है ये विधवाओं के लिए है और इस स्कीम में जो गवर्नमेंट है वो बीस हज़ार रुपये प्रदान करती है व्यावसायिक प्रशिक्षण के लिए, यानी कि वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए जो एक्स सर्विसमैन जो है उनकी विधवाओं को ये अमाउंट दिया जाता है। तो इसका बैकग्राउंड हम पहले जान लेते हैं। देखिए, इसमें लिखा हुआ है, in the unfortunate event of the demise of husband in an accident और due to unnatural cause the widow is left neglected and financially handicapped. यानी कि जो जब दुर्भाग्यवश जो जो औरत होती है उसका हस्बैंड अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, उस केस में जो विडो है वो निगलेक्टेड, यानी कि उसको इग्नोर कर दिया जाता है और वो फाइनेंशियली आर्थिक रूप से हैंडीकैप हो जाती है। इस केस के अंदर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑर्गेनाइजेशन की, संस्था की, कि उसके लिए एक स्टेप उठाया जाए ताकि वो अपने पैरों पे खड़ी हो सके और अपनी जो आर्थिक जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा कर सके। तो इस केस में वो इनको आर्थिक मदद देती है और वो आर्थिक मदद सिर्फ इसलिए देती है ताकि वो एक व्यावसायिक प्रशिक्षण ले सकें, वोकेशनल ट्रेनिंग ले सकें, जिसके थ्रू, जिसके मदद से वो अपना खुद का कोई काम स्टार्ट कर सकें, जैसे कि सिलाई है, कढ़ाई है, बुनाई है और जैसे ब्यूटी पार्लर है। इस टाइप के कोर्सेज के लिए जो गवर्नमेंट है वो प्रोवाइड करती है ये अमाउंट।
तो depending on their educational level and aptitude they may opt to undergo the requisite vocational training. अपने खुद के एजुकेशन लेवल को समझते हुए और अपनी समझ से वो कोई वोकेशनल ट्रेनिंग कर सकती हैं, ठीक है। और लेकिन ये जो कोर्स है ये किसी रिकॉग्नाइज्ड वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, यानी कि वो राज्य सैनिक बोर्ड या जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है वो होना चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए, या फिर स्टेट लाइक आईटीआई और private training institution of reputed like NIIT, यानी कि एनआईआईटी के थ्रू हो या आईटीआई के थ्रू हो तो और भी बेटर है। और इसमें जो कोर्सेज आएँगे वो जैसे सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, ब्यूटी पार्लर, ब्यूटिशियन का कोर्स आ गया और अपना कंप्यूटर का कोर्स आ गया, टैली वैली, ये सब चीज़ें आ जाती हैं इसके अंदर, ठीक है। The scheme is to provide financial assistance to ASM was started in May दो हज़ार सत्रह, दो, दो हज़ार सात, मई 2007 में इसको स्टार्ट किया गया था बीस हज़ार रुपये के लिए। इसका जो एम है, the aim of this aid grant is to provide financial assistance to a widow to settle in the life through vocational training. यानी कि इसका जो लक्ष्य है वो ये है कि जो Ex Serviceman की विधवाएँ हैं उनको अपने पैरों पे खड़ा किया जा सके इस प्रशिक्षण के द्वारा। Financial assistant for vocational training out of AFFDF is provided as a one time aid of rupees twenty thousand, यानी कि उनको ट्रेनिंग के लिए एक बार बीस हज़ार रुपये मिलेंगे, ठीक है, जिससे वो अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर सकती हैं। इसके लिए, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो क्या होगी, applicant must be widow of an ex serviceman of rank up to havildar और इक्विवेलेंट, यानी कि जो एप्लीकेंट है वो Ex Serviceman की विडो होनी चाहिए। रैंक जो इसमें लगेंगे वो हवलदार या उससे इक्विवेलेंट, यानी हवलदार से नीचे वाले, ठीक है। Should have successfully completed said training. Training करने के बाद ये पैसा मिलेगा दोस्तों, यानी कि आप पहले ट्रेनिंग कीजिए, उसके बाद अप्लाई कीजिए और फिर आपको पैसा मिलेगा। उसके बाद should be recommended by respective जिला सैनिक बोर्ड, ZSB के थ्रू रिकमेंडेड होना चाहिए। एप्लीकेशन का जो फॉर्मेट है वो, इसका जो लिंक है, इसका ऑनलाइन लिंक वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाके ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट इसमें चाहिएंगे, नंबर एक डिस्चार्ज बुक चाहिएगी, आईडी कार्ड चाहिएगा विडो का, सर्टिफिकेट फ्रॉम इंस्टीट्यूट, यानी कि जब आपका जो वो कंप्लीट हो जाए ट्रेनिंग उसके बाद जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे दिखाना है। Certificate from Z S W O that widow after Vocational training is gainfully employed, यानी कि जेड एस डब्ल्यू से भी सर्टिफिकेट चाहिए कि जो वोकेशनल ट्रेनिंग है उस वो कंप्लीट हो गई है और जो और जो विडो है उसने सक्सेसफुली वो एम्प्लॉयड हो गई, यानी कि उसकी नौकरी लग गई है, उसने अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया है। और लास्ट है details of bank account, Punjab National Bank या एसबीआई होना चाहिए, ठीक है, ये इसमें डॉक्यूमेंट चाहिएंगे। चैनल ऑफ एप्लीकेशन वही है आपका, जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू जो एप्लीकेशन है वो जाएगा आगे, उसके बाद स्क्रूटनाइज होगा एप्लीकेशन और जो सारी सारी चीज़ें सही मिलेंगी तो आपकी जो इसकी प्रोसेसिंग है, वो जो पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में सीधे एनईएफटी के थ्रू आ जाएगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इसमें आप देख सकते हैं ऑनलाइन लिंक दिया गया है, अप्लाई ऑनलाइन पे आप जब क्लिक करेंगे तो ये दूसरी वेबसाइट यहाँ पे खुल जाएगी और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आ जाएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन में आपको चीज़ें जो डालनी है वो सारी चीज़ें डालनी है इसके अंदर, जो who you are यानी ऑर्फन, सेल्फ एस एम, विडो, ठीक है। उसके बाद आपका फर्स्ट नेम आएगा, मिडल नेम आएगा, सर नेम आएगा, सर्विस नंबर आएगा, ठीक है, आईडी कार्ड नंबर आएगा, रैंक आएगा, ये सब चीज़ें आएंगी इसके अंदर। और उसके बाद आपको लास्ट में जाके सबमिट कर देना है, अपना अकाउंट नंबर भी इसमें डालना है और सबमिट करके आप इसको छोड़ देंगे और जिला सैनिक बोर्ड में जाके कॉन्टैक्ट करेंगे। तो ये थी एक छोटी सी हेल्प जो आ, मदद करेगी Ex Serviceman की जो विधवाएं हैं उनके लिए। और आशा करता हूँ कि ये जो नॉलेज है ये आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर पसंद आई है तो एक लाइक का बटन दबाइए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी आ, सभी दोस्तों के साथ, और आप व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए, फेसबुक पे शेयर कीजिए, हर जगह जहाँ पे भी आपका मन करे वहाँ पे शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ को दिखाइए ताकि वो जागरूक हो सकें और अपने घर में जो उनकी विधवा बहुएँ बैठी हैं या फिर बहनें बैठी हैं किसी की, तो उनको इस चीज़ के बारे में नॉलेज दिया जा सके ताकि वो अपना खुद का कोई काम या बिजनेस स्टार्ट कर सकें इसकी हेल्प से। दोस्तों आपके सुझाव जो हैं वो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। अपने सुझाव इस वीडियो के लास्ट में जो कमेंट को आप जो ऑप्शन देख रहे हैं उस कमेंट में आप अपने सुझाव देते रहिए और उसमें आप अपनी जो ज़रूरतें हैं यानी कि आपको नेक्स्ट कौन सी वीडियो बनवानी है वो भी आप वहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो उसके लिए बार बार धन्यवाद है आपको। उस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much.